हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दें जो Group d exam 2021 में होने वाला है उसके लिए एक special test series start किया गया है, जिसका ये टेस्ट नंबर टू है। टेस्ट नंबर वन इसके पहले कंप्लीट किया जा चुका है। आपको स्टार्ट करने से पहले बता दें कि टेस्ट नंबर टू में हम फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ साथ जनरल अवेयरनेस के मोस्ट इम्पॉर्टेंट selected question को कंप्लीट करेंगे, जो आपके आने वाले Group d exam के लिए ये Test series बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो आज आपका फर्स्ट question है कि यदि वस्तु प्रतिरोध नगण्य माने तो मुक्त रूप से गिरते हुए पिंड की स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग क्या होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं आप। यदि वस्तु प्रतिरोध को नगण्य माने तो मुक्त रूप से गिरते हुए पिंड की स्थिति ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग क्या होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डी, स्थिर होगा। यदि वस्तु का प्रतिरोध का नगण्य माने और किसी वस्तु को मुक्त रूप से गिराया जाता है तो उसमें स्थिति ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का जो योग होता है वो स्थिर बना रहता है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि एक वस्तु का भार 980 न्यूटन है, यदि गुरुत्वीय त्वरण 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है तो वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात करें। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप बताएं। तो फ्रेंड्स जो वस्तु का भार का फार्मूला होता है F equal to M G होता है, जहां एफ न्यूटन है और जी क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है, यम वस्तु का भार है। यहाँ यम का मान निकालना है तो एफ इक्वल टू होगा जी, यहाँ एफ का मान दिया है 980 न्यूटन और गुरुत्वीय त्वरण का मान दिया है 9.8। जब इसको आप 980 में 9.8 का भाग देंगे तो आपका वस्तु का द्रव्यमान आएगा 100 केजी। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है ऐसे वायर जो घरों में बिजली संचालित करते हैं उसमें कोटिंग होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि ऐसे वायर जो घरों में बिजली संचालित करते हैं उसमें कोटिंग होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, पॉलीविनाइल क्लोराइड। पॉलीविनाइल क्लोराइड को हम पीवीसी के नाम से भी जानते हैं, साथ में आप इसे भी याद रखें। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि 273 केल्विन का मान क्या है। तो 273 केल्विन का मान सेंटीग्रेड में किसके बराबर होता है, आपको ये बताना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, जीरो सेंटीग्रेड। 273 केल्विन का जो मान होता है जीरो सेंटीग्रेड के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए।
नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है, तत्वों के किसके आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि तत्वों के किसके आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, उनकी संयोजकता। तत्वों को उनकी संयोजकता के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो फ्रेंड्स आप सी ऑप्शन को पढ़ें कि परमाणु क्रमांक में समानता। तो फ्रेंड्स जो आधुनिक आवर्त सारणी है परमाणु क्रमांक के आधार पर रखा गया है, न कि परमाणु क्रमांक में समानता के आधार पर। तो सी ऑप्शन यहाँ पे इनकरेक्ट होगा। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होगा उनकी संयोजकता, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि वायु शीतक किसके लिए अधिक उपयुक्त है? तो वायु शीतक किसके लिए अधिक उपयुक्त है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, गर्म और शुष्क जलवायु। वायु शीतक गर्म और शुष्क जलवायु के लिए अधिक उपयुक्त है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि सोडियम बाइकार्बोनेट को बाजार की भाषा में कहते हैं। तो जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है उसे बाजार की भाषा में किस नाम से जानते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, खाने का सोडा। तो सोडियम बाइकार्बोनेट को बाजार की भाषा में खाने का सोडा के नाम से जानते हैं। फ्रेंड्स आपको सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र बता देते हैं। इसका सूत्र होता है N A H C O three. तो सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला होता है N A H C O three होता है। चलिए नेक्स्ट question को बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि इनमें कौन सी एक परमाणु वाली अक्रिय गैस है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि इनमें से कौन सी एक परमाणु वाली अक्रिय गैस है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, नियान। नियान जो होता है एक अक्रिय गैस है। फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि जो अठारहवें समूह के जो तत्व होते हैं, आवर्त सारणी में जो अठारहवें समूह के जो तत्व हैं वो सभी अक्रिय गैस है, जिसके अंतर्गत helium, neon, argon, krypton, xenon इत्यादि तत्व आते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि सोल्डर किस धातु का मिश्रण होता है? तो सोल्डर जो होता है तो किस धातु का मिश्रण होता है, इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, सोल्डर जो होता है टीन और लेड का मिश्रण होता है। टीन को एस एन से प्रदर्शित करते हैं और लेड को पीबी से प्रदर्शित करते हैं। तो सोल्डर जो होता है टीन और लेड का मिश्रण होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि नाभिकीय विखंडन में ऊर्जा किस रूप में निकलती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि नाभिकीय जो विखंडन में ऊर्जा किस रूप में निकलती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, नाभिकीय जो विखंडन में जो ऊर्जा होती है वो एक उष्मा के रूप में बाहर निकलती है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि निम्नलिखित में से अधिक विद्युत चालकता वाली धातु कौन सी है? तो फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि सबसे अधिक जो विद्युत चालकता होती है सिल्वर की होती है, इससे कम कॉपर की होती है, इससे कम एल्युमिनियम की होती है। तो आपका कि सबसे अधिक विद्युत चालकता वाली जो धातु होती है तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी चांदी। चांदी जो होता है अधिक विद्युत चालकता वाली धातु है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है। तो गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी गैल्वेनोमीटर के द्वारा जो पता लगाया जाता है, धारा का पता लगाया जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखें जो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध को व्हीटस्टोन ब्रिज के द्वारा मापा जाता है, जबकि ताप को ताप को थर्मोकपल के द्वारा मापा जाता है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि प्रकाश तरंगे हैं। तो फ्रेंड्स आप बताइए यहाँ पे कि प्रकाश तरंगे क्या है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपका सी प्रकाश तरंगे जो होती है एक विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है भारतीय न्यूक्लियर विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय न्यूक्लियर विज्ञान का जनक होमी जे भाभा को कहा जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। तो भारतीय न्यूक्लियर विज्ञान का जनक होमी जे भाभा को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि वाहन चालन हेतु पश्च दश दृश्य दर्पण होते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। वाहन चालन जो पश्च दृश्य दर्पण होते हैं क्या कहलाते हैं? अर्थात वाहन जो चालन होते हैं उसे पीछे की वस्तु देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी। और फ्रेंड्स आपको यहाँ अवतल दर्पण के भी बारे में बता देते हैं। अवतल दर्पण का जो प्रयोग होता है, जो वाहन होते हैं उसके हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी। दोस्तों आपको बता दें जैसे ये आपका कार है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे समझ लीजिए कि यहाँ पे यदि ये आपका कार है और यहाँ पे इसके पीछे की वस्तु को यदि देखना है तो यहाँ पे एक उत्तल लेंस का प्रयोग, उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं और जो इसकी हेडलाइट होती है इसमें हम अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि कौन सा पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसी द्वारा दिया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी कलिंग पुरस्कार। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसी द्वारा कलिंग पुरस्कार दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। मानव शरीर में सबसे लंबी जो कोशिका होती है तंत्रिका कोशिका होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए जो प्रयुक्त गैस होती है एसिटिलीन गैस है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि एक आवर्धन लेंस में होता है एक सरल, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। एक आवर्धन लेंस में होता है एक सरल, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए उत्तल लेंस। चलिए नेक्स्ट question क्यों बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है जीवन रक्षक हार्मोन्स किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो जीवन रक्षक जो हार्मोन्स होता है वो किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए एड्रिनल। जीवन रक्षक जो हार्मोन्स होता है एड्रिनल ग्रंथि से स्रावित होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट question क्यों बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कौन वाद्य यंत्र वायु द्वारा संचालित होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि कौन सा यंत्र, कौन सा वाद्य यंत्र वायु द्वारा संचालित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी शहनाई। शहनाई जो वाद्य यंत्र होता है वायु द्वारा संचालित होता है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि डीएनए संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। जो डीएनए है आरएनए से संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि संसार की सबसे विशाल नदी कौन सी है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए सब संसार की सबसे विशाल जो नदी है अमेजन है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पूछा गया है प्रश्न संसार की सबसे विशाल नदी, तो सबसे विशाल नदी पूछता है तो आपका आंसर अमेजन होगा। यही आपका question यहाँ पे होता है कि संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो आपका आंसर नील नदी होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है अफीम अफीम पौधे के किस भाग से बनाई जाती है? जो अफीम होता है पौधे के किस भाग से बनाई जाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फूल। अफीम जो होता है पौधे के फूल से बनाई जाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि दरवाज़ा बंद अभियान का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दरवाज़ा बंद अभियान के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। दरवाज़ा बंद अभियान के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है किस राज्य सरकार ने गन्ना ऐप और वेब पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर बता दें। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि जो गन्ना का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ पे होता है? तो गन्ना का जो उत्पादन सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में होता है। तो किस राज्य सरकार ने गन्ना ऐप और वेब पोर्टल शुभारंभ किया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है गई है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी मिताली राज। मिताली राज जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 20 साल पूरा करने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट question को देखते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी सामाजिक गतिशीलता सूचकांक में बयासी देशों को शामिल किया गया है, इसमें भारत का स्थान क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डी छिहत्तरवां। तो विश्व आर्थिक मंच द्वारा सामाजिक गतिशीलता सूचकांक में बयासी देशों में जो भारत का स्थान है छिहत्तरवां स्थान है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि पहली बार अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेला किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी नई दिल्ली। पहली बार अंतर्राष्ट्रीय सहकारी व्यापार मेला नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। चलिए नेक्स्ट question को देखते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि प्रत्येक वर्ष निम्न में से किस तारीख को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स आपका question है विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डी पाँच अक्टूबर। यही आपका प्रश्न होता कि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल पाँच सितंबर को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट question क्यों पढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि हाल ही में जाने माने व्यक्ति कुमकुम का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आपका आंसर होगा चलचित्र। जो कुमकुम थी, जो हाल ही में उनका निधन हो गया है, वह चलचित्र से संबंधित थी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट question क्यों बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले सुंदर सिंह गुर्जर किस खेल से जुड़े हुए हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स कि सुंदर सिंह जो गुर्जर हैं किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो इस प्रश्न का राइट आप इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी भाला फेंक। सुंदर सिंह जो गुर्जर हैं भाला फेंक से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट question है कि किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका गया और यह भूमि की अधिकतम ऊंचाई एच तक पहुंची, इसके ऊपर जाने के दौरान एच एच के एक बटा फोर पर वस्तु में क्या होगा? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, केवल स्थिति ऊर्जा होगा, समान स्थिति और गतिज ऊर्जा होगा, अधिक स्थितिज ऊर्जा और कम गतिज ऊर्जा होगा, कम स्थिति ऊर्जा और अधिक गतिज ऊर्जा होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, कम स्थिति ऊर्जा और अधिक गतिज ऊर्जा होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके ये टेस्ट नंबर टू कंप्लीट होता है। यहाँ आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि 33 question में से आपके कितने का question करेक्ट हुआ। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। Thanks for.